हेलो फ्रेंट्स वागत है आप सबका मेरे चैनल पे तो फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ बोटने एक ब्लाउस की डिजाइन शेयर करूँगी जिसे हम 34 साइस के अकॉर्डिंग बनाएंगे तो देखिए मेजरमेंट आपको स्क्रीन पे दिख रहा है वही मेजरमेंट लेते हुए हम अपने ब्लाउस का नाप लगाए है तो देखिए 14 इंच हमने हमारे ब्लाउस की लंबाई लिया है शोल्डर हमने 7 इंच लिया है आर्म होल भी हमने 7 इंच लिया है आप देखिए यह उस पर गले का नाप लगाएंगे तो देखिए गले की जो चोडाई हमने लिए है वो चार इंच लिए है तो इस तरीके से चार इंच पर एक निशान लगाएंगे और गले की जो लंबाई हम ले रहे हैं वो तीन इंच ले रहे हैं बोटनेक के अकॉर्डिंग और हम यहां से 11 आप देखे वी हम 4 इंज पर चोड़ाई का निशान लगाएंगे और इस तरीके से एक box बना लेंगे यहां से भी हम देखिये लाइन को सीधा गर लेंगे अब यहां पे हम अपने गले का जो shape हुँआ देएंगे तो देखिये इस तरीके से round शेप देना है और यहां से से देखिये हमको इस तरीके से पति का shape देना है आप चाहिए तो इसे और deep बना सकते हैं अपने according तो इस तरीके से हमने देखिए यह उसी लिब दिया है अब दीके नीचे के तरफ से आपको तेप को रखना है और इस तरीके से एक इंच पूर निशान लगाना है है हां से हम हलका सा राउंड शेप दिंगे हलो कि से अब हमारे नेक डिजाइन को कट करेंगे तो दिखे हमारा जो गला है वो हमने कट कर लिया है अब हम अपने मेन फैबरिक को सीधा रखेंगे उसके उपर लाइनिंग वाले फैबरिक को पिनप करके अच्छा से सेट कर लेंगे अब देखिए पूरे ही गले पे हमको सलाई लगा लिनी है और नीचे कमर के तरफ जो शीप पनाया है वहाँ पे भी हमको सलाई लगा लिनी है अब देखिए यह जो एक्स्ट्रा फैबरिक है हम इसको कट करके निकाल लेंगे गले के साइट से भी जो एक्स्ट्रा फैबरिक है इसको कट करके निकाल लेना है अब पूरे ही गले पर देखें छोटे-छोटे से कट लगा लेंगे ताकि हमारा जो गला है वो फिनिशिंग के साथ पलट जाए अब देखें यहां से हमको अपने बलाउस को पलट लेना है और आइरन कर लेना है इसके उपर तो ठीकी हमारा जो बलाउस है हमने पलट लिया है अब हमारे एक बलाउस का जो गला है इस पर कॉर्णर से आपको सलाई लगा लेनी है नीची कमर के साइट भी हमको सलाई लगा लेनी है अब दीकी बलाउस के दोनों साइट भी हमको सलाई लगा लेनी है एक्स्ट्रा फैबरिक को कट करके निकाल लेना है तो दीकी हमारे जो गला है वो बनके त्यार हो गया है अब हम टक्स डाल के अपने बलाउस को त्यार कर लेंगे तो टक्स की जो लंबाई हमने रखी वो साड़ी चार इंच रखी है तो दीकी हमारे जो बलाउस है उसमें हमने टक्स डाल के त्यार कर लिया है अब हम हमारे blouse में जो डिजाइन बनाएंगे वो तयार करेंगे डिजाइन बनाने के लिए देखी हमने डबल फैबरिक लिया है इस तरीके से लंबाई और चड़ाई इसकी 5 इंचे इसको हम इस तरीके से 4 फोल्ड करेंगे और इसको इस तरीके से राउंड शेप में हम कट करेंगे तो दिखी इस तरीके से राउंड शेप में हमको इसको कट कर लेना है अब दिखी इसको इस तरीके से आपको स्टिच करना है एक साइट से हम इसको हलका सा छोड़ देंगे और यहां से इसको पलट लेना है और जो ओपन वाला पाट है उसको हम इस तरीके से अंदर करते हुए फैबरिक को स्टिच कर लेंगे अब दीखिए उपर साइट से हम इस पे स्लाई लगा लेंगे अब दीखिए बीच से फोल्ड करके फैबरिक को चॉक से निशान लगाना है और इस तरीके से बीच के सेंटर से इसमें प्लेट्स बना के तयार कर लेना है तो दीखिए हमारा जो बो है वो बनकी तयार हो गया है तो दीखिए अब आपको इस तरीके से 6-7 इंच की हमने लंबी डोरी ली है और इस तरीके से दोनों साइड हम लटकन बना के तियार कर लिए अब आपको इस तरीके से बो में लटकन को लगा लेना है तो दीखे इस तरीके से हमने एक नोट लगा लिए इसमें और हमारा ये जो बो है उसमें लटकन हमने लगा के तियार कर लिया है अब दीखे एक डिजाइन हमको और बनाना है तो डिजाइन बनाने के लिए हमने इस तरीके से रेडी में डोरी ली है आप फैबिक से भी डोरी बना सकते हैं तो दीखी 2-2 इंच में हम डोरी कट कर लेना है तो इस तरीके से फोल्ड करते जाना है और 2-2 इंच में डोरी को हमको कट कर लेना है तो दीखी इस तरीके से हमको बहुत सारी डोरी को कट कर लेना है अब दीखी इस तरीके से आपको एक अब देखे इसको अच्छे से ड्रो कर लीजे अब देखे हमने जो डोरी कट की थी उसको हम अपने ये जो डिजाइन बनाया है हमने पेपर के ऊपर उसके ऊपर स्टिच करेंगे तो देखे डोरी को डबल फोल्ड करते जाना है और इस तरीके से लूप बनाते हुए हमको तो दीकी पूरे ही डिजाइन पे हमने इस तरीके से लूप लगा के त्यार कर लिया है अब दीकी अपने डिजाइन के ऊपर हम इस तरीके से अपने बलाउस को रखेंगे बीच के सेंटर से बराबर रखते हुए इसको डिज करेंगे तो दीकी design को आप अच्छे से सेट कर लिजे उसके बाद इसको डिज कर लिजे इस तरीके से तो दीकि हमारा जो डिजाइन वो स्टिच हो गया है अब यह जो एक्स्ट्रा पेपर दिख रहा है इसको हम निकाल लेंगे फिनिशिंग के साथ पेपर को आपको निकाल लेना है और जो उपर के तरफ डोरी निकल रही है हम इसको कट करके बराबर कर लेंगे हमने हमारे ब्लाउस के गले पे लिस नहीं लगाई है आप चाहे तो अपने पसंद की कोई भी लिस इस पे लगा सकते हैं तो दीके हमारा जो ब्लाउस है उसमें हम बोर बनाया था वो बोर लगाएंगे तो आप चाहें तो उपर के तरफ भी इसको स्टिच कर सकते हैं हम यहां नीचे के साइड इसको स्टिच करेंगे इस तरीके से तो दीके हमने जो बो है उसको स्टिच कर लिया है और यह जो हमारा ब्लाउस का डिजाइन है वो बन की तयार हो गया है उपर के तरफ देखी इस तरीके से हमने रैड कलर का बटन लगा लिया है तो फ्रेंड्स झाल झाल